नमस्कार दोस्तों आपका एक बार फिर से हार्डिक स्वागत है हमारे यूच्यूब चैनल पंडित शंकरलाल अचारिय में आज की हमारी वीडियो का विशय है पती को बस में कैसे करे क्या आपका पती अब आपको पहले की तरह प्यार नहीं करता क्या आपका पती आपको मारता पीटता है क्या आपका पती आप से हमेशा नाराज रहता है आपकी सुनता नहीं है तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है बस हमारे आज की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर द कई पतनिया अपने पती को वश में कर चुकी है, जैसे सरिता ने अपने पती को अपने वश में करके उनका प्यार पाना चाहती है? तो आप हमारे द्वारा इस वीडियो में बताए गए टोटको का प्रयोग कर सकती है क्योंकि वह इतने कारगह है जिसकी मदद से आप बिना किसी परेशानी वह कर्थिनाई के अपने पती को अपने बस में करके उनका प्यार पा सकती है लेकिन दोस्तों इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल पंडित शंकरलाल अचार्य को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके साथ वाली बिल आइकॉन को भी प्रेस कर ले ताकि आप हमारी आगे आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस न कर सके को दोस्तों बिना देरी किये जानते हैं पती को बसमे करने के कुछ कारगर तोटकों के बारे में लेकिन इन तोटकों के बारे में जानने से पहले यह जान लेना आवश्यक है कि इन तोटकों को हमारे विशेशगियों के परामर्ष के बिना करना नुकसांदाई हो सकता है और इन टोटकों का प्रयोग किसी को भी हानी पहुँचाने के लिए बिल्कुल न करें तो दोस्तों बिना देरी किये जानते हैं पती को बसमे करने के कुछ कारगटोटकों के बारे में शनिवार के दिन आधी रात में साथ लोंग ले और उसे लेकर 21 बार अपने पती का नाम लेकर फूंप मारे और अगले रविवार को इन लोग को आग में जला दे इस प्रक्रिया को साथ बार करने से आप पती के अलावा भी किसी का भी वशी करन कर सकती हैं एक से दो हफ़ते बाद आपको इसका असर दिखाई देने लगेगा तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको पती को बसमे करने के टोटके जरूर समझ में आये होंगे अगर आपकी इन टोटकों से संबंधित कोई भी सवाल हो तो आप हमारी इस वीडियो के नीचे कमेंट करके अपनी समस्याए बता सकते हैं और साथ ही आप हमें कमेंट करके अपना सुझाव भी दे सकते हैं कि हम आपके लिए आगे किस टॉपिक पर वीडियो लेकर आ सकते हैं और दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करे और साथ ही अपने उन सहेलियों के साथ भी शेयर करे जो अपने पती को वश में करके उनका प्यार पाना चाहती है और साथ ही साथ हमारे यूट्यूब चैनल पंडित शंकरलाल अचार्य को सब्सक्राइब जरूर करे ताकि आप हमारी आगे आने वाली कोई भी वीडियो की नोटिफिकेशन को मिस न कर सके हमारी इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आप सभी का दिल से धनयवाद